वेल्टेस्ट डिजाइन नेगीस पैबली उत्रकर्ट चलिए देखिए आज मैं आप लोगों के लिए बिल्कुम न्यू पैट्रन लेकर आई हूँ लेटिस्ट डिजाइन बीटिफुल पैट्रन है देखिए इस तरह से डिजाइन है इसमें जो है मैंने थोड़ा सा बॉर्डर रखका है मैंने एक सिधा एक उल्टे का और ये एक पैट्रन मैंने त्यार करके रखका है इसके फंदे जो है वो मैं आपको बता देती हूँ इसमें 14 के मल्टिप्लाई फंदे आपको रखने है प्लस में टू यह जो बीच में आपको फंदे रिख रहे है यह प्लस टू और साथ में एक सिध के लिए दो फंदे तो आपको 14 प्लस 14 प्लस 14 इस तरीके से मल्टिप्लाई करते है वह लास्ट में 2 प्लस 2 का पैट्र रखना है तो दिखिए इसमें जो है यह मैंने यह 14 पहला फंदा मैं स्टेच उतारती हूं आपकी मर्जियाद गुनिये यह स्टेच उतारिये धागा गी करेंगे दो फंदे उल्टे एक और यह दो धागा पीछे करेंगे अब देखिए यहां पर जो है यह वाले फंदे जो हैं हमारे पास यह 12 पंदे सेंटर वे तो यह 12 करेंगे इस थे कैसे में थे पीछे के दो फंद में फंदय को लेंगे इन डो को उतारेंगे इस igu को आगे और इन चारों फंदय को सिधर आ एक, दो, तीन, चार, तो हमने यह क्या था गया है इसमें हम चार फंदों को ओवरलैब किया जो पीछे के फंदे थे हमने उनको पहले बुन लिया और जो आगे के फंदे थे उनको बाद में बुना अब यहां के आठ फंदे हमने सीधे ही बुनने हैं एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ और यह आठ इस सरीके से यह हमारे बारा फंदे होगे धागा आगे करेंगी यह दो फंदे हमारे उल्टे एक, दो, धागा पीछे अब देखिए हमारे पार्टरन की फिर से स्लाइब स्टार्ट होगी इन चार फंदों को एक, दो, ती, चार इन चार फंदों में से इन दो फंदों को हम पीछे ऐसे स्लाइब पर लेंगे ऐसे उतारेंगे इन दो फंदों को पीछे ले लेंगे और इन दो फंदों को आगे के तरफ लेगे, चार फंदे हम सीधे पुनेंगे, एक, दो, तीन, और ये चार, और बाकी के आठ फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाच, छे, साथ, आठ, धागागे करेंगे, ये लास्ट के दो फंदे उल्टे, और जो एल स्टिच है, इसको हम ऐसे करके सीधा पुनेंगे, तो पहली स्लाई हमारी पूरी होगी, देखिए ऐसे ओवरलैप कर गया, सेकिंद स्लाई, जैसे फंदे आपको लिखाई दे रहे हैं, वैसे हमें बुनने, जैसे ये पहला फंदा मैंने स्टिच का उतारा, दो फंदे यहां हमने उल्टे स्लाई में इन्हें सीधा पुनना है, दो फंदे सीधे, ये बारा फंदे हमने यहां पर सीधी स्लाई पर सीधे बुनेंगे, उल्टे स्लाई में उल्टे बुनेंगे, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा, और ये बारा, ये बारा फंदे हम इस तरीके सीधे बुनेंगे, फिर धागा आगे करेंगे, ये दो फंदे सीधे, एक, दो, फिर बारा फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा, और ये हमारा बारा फंदा, धागा आगे करेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो, और ये एस टिच का फंदा, ये उल्टा बुनेगे, तो हर बार ये इस तरफ में इससीधे बुनेगे, तो हर बार यह स्लाई होगी मैंने एक भर आपको बता दिया अब उल्टी स्लाई आप इसी तरीखे से बुलेंगे अब हम आते हैं इसकी थर्ड स्लाई के तीसरी स्लाई है देखें तीसरी स्लाई में हमें क्या करना है फिर से पहला फंदा हम एस स्टिश कर रखेंगे यह दो फंदे हम उल जीसरी प्राइब करेंके हम फंदे यह दो करना है गहिन डूपेंगे स्टाइब तर्याइव स्टाइब लूफोदे नहीं फॉय जई तरह सकते हो एक फंद स्टादी स्टाइब और पीछे केट अदुडों को तो तो रीपे हमारे चार पनदी जिर और और आ रहे दो कि आ दूहां हमारे चार पंदे और आ यह पर हमारे च्दे मीटगा और चाह छाह पंदी है यह दोफंदों, इके 2 पाराइक करेंगे, फिर इसके बाद धागागे करेंगे, जाली देंगे और फिर से इन 4 पाराइक करेंगे, इन को इस wealthy टर सब सी टर दर करेंगे जो ये फंदा है इसे हम ऐसे सिधा भून लेंगे दो तीन चार ये चार फंदे आपने भून लिए अब यहाँ पे हमारे छे फंदे रह गए एक दो तीन चार पाँच और ये छे लास्ट के दो फंदे ये हमारे उल्टे जच सिधा भून लेंगे ये हमारी तीसरे स्लैट कम्पीट होगी 34 स्लाइख हमने जैसे बताया था वैसे ही मैं बून लें जैसे फंद हमें दीख रहे को आप यह एक घटाया था इसको सिधा वोनेंगे इस प्रश दिए को जाली को करेंगे को खाएंगे इस तरीके से हां फिर से इन चार पंदों को आब लेप करेंगे इस तरीके से बैक साइड शाइडस आएंगे इन दो फंदो को इस तरीके से उता रहेंगे शलाई पर वापस लेंगे फिर से चार फंदे इसी थे एक दो तीं चार अब हमारे पास यहां चार फंदे रह пошए इसी थे एक दो तीं चार फिर से देखे पैटल रिपीट हो गया धागा आगे करेंगे दो फंदे उल्टे पिर यहाँ पर ये दो का एक किया था ये वाला फंदा एक इसको सिधा हम बुनेंगे ये जाली का फंदा था इसको सिधा बुनेंगे इन दो फंदो को ये वाले तेकि अभी देखे इस तरफ को जा रहा है ये दो फंदो को दो का एक क लो का इक पंदा एक बढ़ गया अब आगे के जो चार फंदे। अगे के जो चार पंदे इनको इस तरीके सेी और चार फंदे हुँत बोल लेंगे एक, दो, ती, और ये चार, आगे के चार फंदे सीथे एक, दो, तीन, और ये चार, धाका आगे करेंगे, दो फंदे, उल्टे बुनेंगे, और ये लास्ट का फंदा, ऐस स्टेच, इस तरीके से बुनेंगे, तो पास स्लाइएं हमारे पूरे होगी, छटी स्लाइम में बुन लेती हूं, जैसे हमने उल्टी बुननी है, वैसी हम उ पूरी कर लिए है, अब आज आदे इसकी सेबंथ रोपे, पहला फंदा, एस्टिच, दो फंदे हम उल्टे करेंगे, फिर से दो फंदे, ये उल्टे, अब यहां पर देखे, ये एक फंदा, दो, तीन, और ये चार, ये चार फंदे हम सीधे बुनेंगे, फिर से में इस दो फंदे है, इनका दो का एक करेंगे, इन दो फंदो का दो का एक किया, जाली डाली, अब इन चार फंदो को उगर्लैप करेंगे, इस तरीके से, ये दो फंदे हमने इस लाइप लिए, इन दो फंदो को तारा, ऐसे चड़ाया, इस तरीके से, चार फंदो को बोलनेंगे, एक, दो, तीन, चार키ए, हम तेचे यहां पर आपर हमारे लास्ट के यह दो फंडे रहे घे जैनल को भी सिधा हम पोलिए यहों को मांने पंदों स्चारट अब कानद योशाट करें यहां पे हम क्या करें कि इन чार पंदों का दो ऐक करेंगी उस तरफिके से जादी देंगे और इन चार पंदों का इस तर में हम राइड थो थार की दो कंदे ऐसे आप लेंगी और यह जो चार फंदे इनको तुर पंदेख सिधा पंदेगी एक, दो, तीन और ये चार, लास्ट के दो फंदे सीधे एक, दो, दागा आगे, दो फंदे उल्टे लागा पीछे और ये एक स्टिच का, ये सा स्लाइएं हमारी पूरी होगी, आठी स्लाइएं के उल्टे गुल लेती, फिर आता है नेक्स स्लाइएंएं, इधिक याठ द customs और यहाहा उप्या इंस्टिच स्टिज धगा ईंडा हो उद्गत कि दो ने पीछे करघा गिए पुर्णका से इन दो फंदो को इस तरह के से करेंगे। और यह इस तरह के से फैसे को किम पिया हुआ हुआ जाए हुआ हुआ हैुआ है अनुद 뚜 नम् sympathy करेंग एक दो तीन चार पाट छे इन दो फंदों का दो का एक करेंगे जाली डालेंगे और इन दो फंदों का ऐसे करके ओगर लपिंग करेंगे इस सरे किसे फंदे सिधा बनेंगे एक दो तीन चार दाग घिकरेंगे जांगे ये दो फंदे मेरे इरह फंदे खंदा एस्टेच का शे US On सutम stirred ने कंप्लिट को जएक है इस के टैन थृ पे है कि ये स्वुडे अश manufacture सूथी को दूब दूब होनी ए गजाए एक श्रम करोए का फंदा इंतारा दो फंदे उल्टे एक दो धागा आगे किया एक दो तीन चार पांच छेए साथ आठ आठ अठ जब हम आख लेंगे तो यह देखिए चार फंदे हमें ओवरलैप के दिख रहे हैं इसमें से यह जो दो फंदे इन दो फंदों का दोका एक करेंगे जाली देंगे और ये ऐसे हम सिधे बुन लेंगे फिर से repeat pattern दो फंदे उल्टे एक दो तीन चार पाच छे साथ आठ ये आठ फंदे जब हम बुन लेंगे इसके पाद ये चार फंदे जो ओवरलैप के देख रहे हैं इसमें से ये दो फंदे इनका दो का एक करेंगे धागा आगे करेंगे और दो फंदे ऐसे ही सिधे बुन लेंगे और दो फंदे उल्टे तो ये 11 स्लाइयां पूरी हो चुके हैं मैं 12 स्लाइय पूरी करते हूं उसके बार आपको दिखाते हैं देखिए हमारी 12 स्लाइयां पूरी हो चुकी है तो इस तरीके से ये पैटरन मारा बन के आएगा फ्रंट से तो ये हार्डली 12 स्लाइयों का डिजाइन है आप इसको फिर से यहां से रिपीट करेंगे फ्रस्ट स्लाइय से ही ये इस तरीके से बनता हुआ बचाइएक ये ये इस तरीके से दिखाए देगा अब देखिए कितना सुन्दर आया है ये बन की तो आप ये किसी भी प्रोजेक्ट में अपलाई गर सकते ह Hahn जेंट्स की स्वेटर में भी बना सकते हैं लेडिस की कार्डिगन में भी बेबिस की स्वेटर में भी I hope so कि आप लोगों को ये मेरा डिजाइन पसंद आए अगर आपको मेरा डिजाइन पसंद आए प्लीज चैनल को लाइक कीजे सब्सक्राइब कीजे और जाधा से जाधा शेयर कीजे और बैल आइकन को भी आप क्लिक कर लेजी ताकि जो भी मैं अपलोडिंग करूंगे न्यू वीडियो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंचाए थैंक यू सो मच